आज हम लोग सीखने वाले हैं कुछ अलग तरीके से एक कड़ी बनाना। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएँगे एक कड़ी। एक कड़ी तो बहुत सारा हम लोग खाते हैं, पर आज कुछ अलग स्टाइल में बनाना सीखेंगे और बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार खाइएगा तो बार बार बनिएगा और इसे बनाना आसान भी है और आप देख सकते हैं कितना टेस्टी और यम्मी लग रहा है ना। तो इसी तरीके से चलिए एक कड़ी बनाना सीखते हैं और देखते हैं कि एक कड़ी बनाते कैसे हैं। हेलो फ्रेंड, मैं Priyanka PRIYANKA DCV YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग को दिल से शुक्रिया था मुझे इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए और अपना इंपॉर्टेंट टाइम देके मेरा वीडियो देखने के लिए। तो आज का वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटा प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप मेरे वीडियो का लाभ सबसे पहले उठा सके। तो आज हम लोग सीखने वाले हैं कुछ अलग तरीके का बनाएँगे एक कड़ी। इसके लिए आपको लेना है सरसों का तेल, उसमें डालेंगे प्याज और प्याज डालकर उसको फ्राई करेंगे। तब तक फ्राई करेंगे जब तक प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और प्याज को फ्राई करने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, दो मिनट में हमारा प्याज जो है बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाता है। मीडियम फ्लेम पे प्याज को फ्राई करेंगे चलाते हुए। अगर बीच बीच में आप इसे छोड़ दीजिएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर इसे बीच बीच में चलाते रहिएगा क्योंकि इसकी वजह से नहीं चलाने की वजह से तले में चिपकता है, जिसकी वजह से हमारा प्याज जो है बहुत ही अच्छे से गोल्डन ब्राउन नहीं होता है। और प्याज को गोल्डन ब्राउन करने का मेन रीजन ये होता है कि प्याज गोल्डन ब्राउन अगर हम भूनते हैं तो जो सब्जी में टेस्ट, हमारा प्याज बहुत ही अच्छे से भून चुका है, आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब प्याज को हम निकाल लेते हैं। ठंडा होने के बाद प्याज को पीस लेंगे और इसके बाद फिर से इस कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल में अक्सर हम कुकिंग करते हैं, तो आप जिस भी ऑयल में करते हैं उसमें कर सकते हैं। इसमें डाल देंगे जीरा। जीरा डालने के बाद इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च और एक तेजपत्ता और इसको भी हल्का सा भून लेंगे। भूनने के बाद यहाँ पे डाल देंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट। यहाँ पे पेस्ट डालने के बाद उसको भी भून लेंगे। तो हम साथ में ही अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और जीरा मिर्च का पेस्ट बना लेते हैं। इसके बाद डाल देंगे दो चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और इस सबको मिक्स कर लेंगे। छोटे चम्मच से दो चम्मच आपको हल्दी पाउडर डालना है, बड़े वाले चम्मच से एक चम्मच आपको डालना है धनिया पाउडर और सबको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करके आपको इसे पकाना है तीन मिनट के लिए, जब तक बिल्कुल मसाले से तेल अलग ना हो जाए। और आप देख सकते हैं मसाले से बिल्कुल तेल अलग हो गया, बहुत ही अच्छे से हमारा मसाला भुन भी गया है और बहुत ही प्यारा सा खुशबू भी आ रहा है। तो मसाला को भुनने का मेन मकसद यही होता है कि जब मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुन जाता है तो साइड से तेल रिलीज होने लगता है और मसाला देखने में भी बहुत ही ज्यादा प्यारा लगता है। ऐसा लगता है कि मसाला हमारा बिल्कुल परफेक्ट तरीके से भुन चुका है। इसके बाद डाल देंगे प्याज। जो प्याज भून के रखे थे ना उसको हम पीस लिए थे, तो प्याज को डाल के मसाले के साथ ही भून लेंगे और हमारा मसाला बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। मसाला को भुनने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार मिनट में मसाला हमारा बहुत अच्छे से भून जाता है। उसके बाद आप डाल देंगे यहाँ पे टमाटर। टमाटर आप कम ज्यादा अपने अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा सब्जी में आपको खट्टापन पसंद है तो टमाटर का क्वांटिटी ज्यादा ले सकते हैं। टमाटर डालने के बाद तुरंत बाद डालेंगे नमक। नमक डालने से ये होता है कि टमाटर से पानी रिलीज होता है और मसाला को भुनने में मदद मिलता है। हम यहाँ पे दो टमाटर का इस्तेमाल किए थे, आप तीन टमाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमारा देखिए मसाला अच्छे से भुन रहा है। इसके बाद डाल देंगे इसमें तीखा लाल मिर्च। अगर आपको ज़्यादा तीखा खाना पसंद है तो लाल मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। अगर कम तीखा खाना पसंद है तो इसको स्किप कर सकते हैं। इसके बाद डाल देंगे एक चम्मच भर के गरम मसाला और ये देखिए सब्ज़ी को भूनते हुए कुछ हमारे इस तरीके से मसाला हो चुका है। मसाला बिल्कुल बहुत अच्छे से भुन गया है तो मसाला को आपको थोड़ा सा और भुनना है, इससे ज़्यादा मसाला को नहीं भुनेंगे। क्योंकि अगर इससे ज़्यादा मसाला को भुनेंगे तो मसाला जल जाएगा। मसाला उतना ही भूनना चाहिए जब तक इसमें से तेल आपको रिलीज़ न दिखे तब तक। इससे ज़्यादा बिल्कुल भी मसाला को हम लोग नहीं भूनते हैं। और आप देख सकते हैं पहले का अकॉर्डिंग मसाला का कलर भी चेंज हो गया तो अब इसमें डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपको ठंडा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, इससे मसाला का फ्लेवर जो है ना वो थोड़ा कम हो जाता है। तो आपको गुनगुना पानी ही डालना है तो उबलता हुआ पानी ले लीजिए और डाल दीजिए। और ये देखिए हमारा जो है बिल्कुल कढ़ी बन के तैयार हो गया अंडे का और ये उबल भी रहा है। तो चलिए अब यहाँ पे साइड में अंडे का हम लोग देख लेते हैं। तो पहले यहाँ पे हम लिए अंडे, आप यहाँ पे बक्कत का अंडा भी ले सकते हैं या जो मुर्गे का अंडा मिलता है वो ले सकते हैं। इसके बाद पहले अंडे को हम फोड़ लेंगे तो आपको जितना अंडा बनाना है ना उतना अंडा फोड़ लीजिए। तो ये देखिए सारा अंडा हम फोड़ लिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हम पाँच से छह अंडे का इस्तेमाल किए हैं और सबको अच्छे से पहले आपको मिक्स करना है। इसके बाद इसमें डाल देंगे नमक। तो आपको बहुत ही स्लो मौसम में अंडे को मिक्स करना है। अगर एक ही डायरेक्शन में मिक्स करिएगा तो अंडा मिक्स बहुत ही जल्दी हो जाता है और अंडे को मिक्स होने में आपको मदद भी मिलता है। अगर आप इसको इस तरीके से मिक्स करिएगा तो ये बहुत ही आसानी से मिक्स होता है। अगर आपको सोचिएगा कि थोड़ा सा अलग तरीके से मिक्स करना तो इसे मिक्स करने में आपको दिक्कत होता है। उसके बाद आपको डालना है सरसों का तेल कढ़ाई में और इस तरीके से सारे अंडे को डाल देना है। अंडे को डालने के बाद तुरंत बाद आपको नहीं चलाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर तुरंत ही चला देते हैं तो अंडे का बिल्कुल छोटा छोटा टुकड़ा हो जाएगा और अच्छे से पकेगा भी नहीं। अगर इसे हम इस तरीके से पकाने के बाद चलाएँगे तो इसका जो टुकड़ा होगा ना, जैसा हम चाहते हैं उस तरीके का हमें मिलेगा। तो थोड़ा सा इसको फैला देते हैं ताकि ये और भी अच्छे से पक जाए। और ये देखिए तो इस तरीके से अगर आप अंडा बनाते हैं ना, एक कड़ी तो अक्सर लोग खाते हैं, पर कुछ इस तरीके से अलग तरीके से बना के एक कड़ी खाइएगा ना तो बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है। और ये देखिए, एक साइड से बिल्कुल अच्छे से ये पक गया है तो इसको दूसरी साइड से पलट देते हैं। और इस समय आपको आँच को बिल्कुल मीडियम ही रखना है, हाई नहीं रखना है। और मीडियम आँच पे इसको अच्छे से पका लेना है, बिल्कुल थोड़ा सा भी गीला नहीं रहना चाहिए। और यहाँ पे अगर आपका अंडा ज्यादा लेना चाहते हैं तो ज्यादा भी ले सकते हैं। और ये देखिए कुछ इस तरीके से जब दिखने लगेगा तो जो हमारा अंडा है बहुत ही अच्छे से भुन गया है तो अब इसे हम निकाल लेंगे और हमारा ग्रेवी भी बनके तैयार हो गया है। तो उसी ग्रेवी में हम इस अंडे को डालेंगे और ये देखिए ग्रेवी हमारा कितना अच्छे से पक गया है, बिल्कुल आपको ऊपर ऊपर तेल दिख रहा है और ग्रेवी भी ठीक है, ज्यादा पतला ग्रेवी हम नहीं रखे हैं। तो आपको जिस तरीके का ग्रेवी रखना है ना तो उस तरीके का रख सकते हैं। सारा ग्रेवी इस अंडे में डाल देंगे और अंडे को पका लेंगे पांच मिनट के लिए, ज्यादा नहीं, बस पांच मिनट के लिए आपको पकाना है। पांच मिनट के बाद हमारा ये अंडा कड़ी बनके तैयार हो गया। आप देख सकते हैं कितना टेस्टी और यम्मी लग रहा है ना। इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ, नान रोटी, लच्छे पराठे के साथ भी खा सकते हैं। अगर इस सब का वीडियो देखना चाहते हैं बनाना घर पे तो मेरे चैनल पर PRIYANKA DCV YouTube channel पे अपलोड है, वहां जाके देख सकते हैं। आपको मेरे चैनल पर डेली कुकिंग का वीडियो, रिव्यू वीडियो दोनों मिलता है। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर।